है पार्ट थ्री D2 chart. आज हम बात करेंगे कि आपका जो सूर्य है वो किस होरा में प्रेजेंट है। अक्सर आपका ये सवाल होगा और आप देख रहे होंगे, नहीं है तो आप हमारी ऐप को डाउनलोड करके वहाँ से अपना चार्ट डी टू देख सकते हैं और हमारी वेबसाइट से भी। तो आपने देखना है कि क्या आपका सूर्य का होरा, अगर आपका सूर्य का होरा होगा तो लग्न में पाँच नंबर लिखा होगा, क्योंकि चार और पाँच मैंने बताया है पार्ट वन पार्ट टू से, ये पार्ट थ्री है, तो पाँच नंबर यहाँ पे लिखा होगा। और एक जो पार्ट टू में मैं छोड़ दिया था कि बुध किस होरा में अच्छा होता है, तो बुध जो होता है मित्र है, चाहे वो सूर्य के होरा में हो चंद्रमा के होरा में हो, शुभ फल देता है। राधे राधे। आइए, तो आपने देखना है कि पाँच नंबर यहाँ लिखा है तो कतई चार नंबर यहाँ पे लिखा होगा और सारे नंबर यहाँ पे लिखे होंगे। चलिए, आपने फोकस सिर्फ और सिर्फ चार और पाँच पे करना है कि आपका पाँच नंबर हो गया तो भाई आपका जो होरा हो गया वो सन का होरा हो गया। सन तो मतलब आपको अपनी मेहनत से, पराक्रम से ही फल मिलने वाला है, इसको तो नोट कर लीजिए। आइए, यदि सूर्य, अगर सूर्य तो पाँच नंबर लियो होता है और सूर्य आपको देखना है, अगर सूर्य आपकी कुंडली में उठकर बैठ जाए आपके बारहवें घर पर, आपके बारहवें घर पर चंद्रमा के होरा में बैठ जाए, नोट कर लीजिए इसे कि अगर आपका सूर्य, आपका लग्न जो है पाँच नंबर मिला है, आप जो हो गए सूर्य के होरा में हो गए और सूर्य उठकर चला जाता है आपके चंद्रमा के घर पर बैठ जाता है, तो कई लोग कहेंगे जी ये तो अमावस्या दोष का निर्माण हो गया, कई लोग कहेंगे तो ये तो भाई एक तरीके का, जैसे हमने पिछली बात की थी, एक तरीके का दैन्य योग हो गया। दैन्य योग के लिए मैंने कहा था हाउस ऑफ एक्सचेंज होना चाहिए और वह डी वन चार्ट में आपको देखना है कितना स्ट्रांग है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको ये पोजीशन देखने, सामान्य नियम देखने हैं। यदि सूर्य चंद्र होरा में स्थित है तो जातक के पास अपनी एफर्ट से, नोट कर लीजिए, तो देखिए चंद्रमा जो होता है माता का होता है, फीमेल को रिप्रेजेंट करता है। कई बार आपने देखा होगा शादी के पश्चात लोग जो होते हैं प्रोग्रेस करते हैं। तो भाई आप जब हमसे मैरिज रिपोर्ट बनवाते हैं तो मैं उसमें लिख देते हैं हम लोग कि भाई आपका शादी के पश्चात हो, तो आप ये कहते हैं कि डी वन चार्ट में तो ऐसा है नहीं। तो देखिए हर चीज़ में आपको नहीं बताया जा सकता, हम कुछ चार्ट जो होते हैं एनालिसिस करते वक्त बना कर देख के आपको व्याख्या कर देते हैं। तो जिस प्रकार आप डॉक्टर के पास जाते हैं वो हर एक चीज़ के बारे में नहीं बता सकता आपको, भैया मैंने ये ये स्टडी की है, उसी तरीके से हम आपके चार्ट को देखकर सीधे सीधे स्ट्रेट आंसर देते हैं, तो उसको समझा कीजिए आप। तो चंद्रमा का सूर्य के होरा में बैठना ये बताता है कि शादी के पश्चात या फिर आप अपनी सुख सुविधाएं जो हैं ज़िंदगी की और जो पैसा है, जो शोहरत है, वो आप अपने बल से अर्जित करेंगे, मान प्रतिष्ठा सम्मानित होंगे।
इस चीज़ को आप याद रखिए। और साथ साथ ही साथ यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम यौन की हो जाती है, प्रोस्टेट की प्रॉब्लम आपको देखने की देखने को मिल सकती है कहीं ना कहीं। अगर आप अपना जेनिटल एरिया साफ नहीं रखते तो वहाँ पे भी आपको प्रॉब्लम देखने को, इचिंग जैसी प्रॉब्लम वहाँ पे देखने को आप रहेंगे और यौन से पीड़ित आप हो सकते हैं। सिंपल सा चीज़ है, इसको आपने देखना है। अब भाई यह तो हो गया कि भाई हमारा आपने बता दिया कि बैठे हुए हैं सूर्य चंद्रमा के घर में, तो अब अपने ही घर पर बैठे हो तब क्या होगा। उससे पहले अगर आपको किसी प्रकार की सहायता चाहिए तो हमारी JyotishGher APP, हमारी वेबसाइट से संपर्क कर सकते हैं। आप हमें अपने चार्ट इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट शेयर कर सकते हैं, कोशिश करेंगे आपको एक रिप्लाई दिया जाए फ्री में। तो धैर्य बना के आप रुकना है, सब कमेंट्स नहीं अलाउड है, कोई भी रिप्लाई आपको दिया जाएगा उसके लिए टाइम लगता है, पेशेंस बना के रखिए। इंग्लिश वर्जन हर वीडियो का डेफिनेटली बन जाएगा, लेकिन उसके लिए टाइम लगेगा। आइए इसका दूसरा केस क्या हो सकता है कि यदि सूर्य अपने ही, यहाँ पाँच नंबर लिखा है, यहाँ चार, और सूर्य यहाँ पे स्वयं बैठा हो तो जातक जो होता है, जो भी जातक जातिका होगा वो बहुत ही ज़्यादा हिम्मती होगा। इस चीज़ को नोट कर लीजिए। मेहनती, शॉर्टकट पे विश्वास नहीं करेगा। ये अगर आप यूपीएससी, आईएएस की तैयारी कर रहे हैं, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, किसी एमएनसी की तैयारी कर रहे हैं, तो भैया निकाल लेंगे आप। अपनी इंद्रियों पे, आँखों पे काबू करने वाला होगा। जो लोग इंद्रियों पे काबू कर लेते वही संत महात्मा और ज़िंदगी में बहुत आगे तक बढ़ते हैं। और इंटेलिजेंसी जो होगी वह उनमें कूट कूट कर होगी, साहसिक कार्य करने वाला ऐसा इंसान होगा। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगली वीडियो जो पार्ट फोर होगी उसमें हम बात करेंगे चंद्रमा की स्थिति क्या है, चंद्रमा के होरा की बात करेंगे। इसको नोट कर लिया। देखिए स्टेप बाय स्टेप जिन कमेंट्स को मैं लाइक करता हूं उसका मतलब यस होता है, जिनका कमेंट्स मैं डिसलाइक करता हूं उसका मतलब नो होता है आंसर, और जिनका कोई रिप्लाई नहीं है तो मतलब इन फ्यूचर में उनका वीडियो बनने वाली है। तो धैर्य बना रखिए, सबको रिप्लाई पॉसिबल नहीं होता है, लेकिन कोशिश होती है नाइन्टी परसेंट आपको रिप्लाई दिया जा सके, इसलिए धैर्य बना के रखें। नमस्कार, जय शनिदेव। चैनल को सब्सक्राइब और आगे जरूर बढ़ाएं, आपके मोटिवेशन की बहुत आवश्यकता है। नमस्कार।